बिहार में जहां स्वास्थ्य और शिक्षा के नाम पर तो भ्रष्टाचारी होती ही थी, लेकिन अब मुर्दों के नाम पर भी रिश्वत लिए जा रहे हैं। बिहार की एक महिला पदाधिकारी मुर्दों के नाम पर रिश्वत लेती है। जी हाँ, आपने बिल्कुल ठीक सुना। जमुई की एक महिला पदाधिकारी ने विधवा महिला से उसके पति की मौत के बाद आए रुपयों से रिश्वत मांगा। यहाँ जिंदा इंसान से तो रिश्वत लिया ही जाता है और वह अपने चारों ओर भ्रष्टाचारी से घिरा ही रहता है, लेकिन अब तो हद हो गई, अब तो मुर्दों से भी रिश्वत मांगी जा रही है। वो जिस्म से अलग रूह आज जरूर सोच रही होगी कि भ्रष्टाचारी ने बिहार को किस तरीके से जकड़ रखा है। जब मैं जिंदा था तो रिश्वत लेते ही थे, अब तो मेरे मरने के बाद भी मेरे मौत पर आए पैसों पर भ्रष्टाचारी हो रही है। अब क्या है पूरा मामला हम आपको बताते हैं। उससे पहले नमस्कार, मैं नेहा चौधरी, कैमरा पर्सन ओम प्रकाश के साथ, और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। बिहार में मुर्दों के लिए आए पैसों पर उसके स्वजनों से एक लाख रुपए की रिश्वत ली जा रही है, जिसमें से पचास हजार रुपये एक महिला अधिकारी ले रही है। ये आरोप एक विधवा महिला इस महिला अधिकारी पर लगा रही है। महिला का कहना है कि मुर्दों के नाम पर आए अनुदान में एक महिला पदाधिकारी ने पचास हजार की रिश्वत खुद के लिए और साथ ही जिला प्रशासन के नाम पर पचास हजार रुपये और डिमांड कर रही है। मामला जिलाधिकारी के पास पहुंचने के बाद जिलाधिकारी ने महिला पदाधिकारी के विरुद्ध मामला दर्ज करने का आदेश दिया है। जब विधवा महिला ने शिकायत दर्ज किया तो महिला अधिकारी के लोगों द्वारा पीड़ित महिला को परेशान किया गया और साथ में शिकायत वापस लेने के लिए धमकाया भी गया। यह मामला जमुई जिला के झाझा प्रखंड के श्रम परिवर्तन पदाधिकारी कुमारी शैलजा से जुड़ा है, जो इन दिनों प्रखंड में चर्चा का केंद्र बनी हुई है, जिन्होंने एक श्रमिक की मौत पर मिलने वाले अनुदान की राशि में एक लाख रुपए की रिश्वत मांगी। ऐसा संगीन आरोप श्रमिक की विधवा पत्नी ने पदाधिकारी कुमारी शैलजा पर लगाया है, जिसमें से पचास हजार रुपये मैडम ने हजम भी कर लिए हैं। बताया जा रहा है कि विगत महीने बाराजोर गांव के श्रमिक दिनेश पंडित की मौत हो गई थी। दिनेश ने श्रम संसाधन विभाग के बीओसीडब्ल्यू में पहले ही निबंधन करा रखा था, जिसके तहत दिनेश की मृत्यु के बाद श्रम विभाग द्वारा संचालित योजना बीओसीडब्ल्यू से मृत्यु लाभ के रूप में दो लाख रुपए का अनुदान मिलना था। मृतक दिनेश की पत्नी वंदना देवी ने अनुदान के लिए श्रम प्रवर्तन पदाधिकारी कुमारी शैलजा को आवेदन दिया था, जिस पर श्रम प्रवर्तन पदाधिकारी ने अनुदान की राशि मिलने पर एक लाख रुपए की रिश्वत मांगी थी। शैलजा से जब इस बारे में मृतक की पत्नी ने बात की तो उन्होंने कहा कि अभी तो और भी पैसे देना होगा, अग्रिम राशि के रूप में पहले ही पचास हजार लेने की बात कही थी और अनुदान की राशि खाता पर आने के बाद बाकी पचास हजार देना होगा, यानी कि टोटल एक लाख रुपए देने होंगे। पीड़ित महिला वंदना देवी ने किसी तरह पैसा का जुगाड़ करके कुमारी शैलजा को चालीस हजार रुपये पहले ही दे दिए थे और बाकी की राशि खाते में पैसा आने के बाद देने की बात कही थी। इसके बाद 14 जुलाई को वंदना देवी के खाते पर अनुदान की राशि आ गई और जैसे ही पैसे आए इसकी सूचना कुमारी शैलजा को मिली तो उसने अपने चहेते लोगों को वंदना के घर भेजा और खबर भिजवाई कि मैडम बुला रही है। इस दौरान पीड़ित महिला ने पूरी बातचीत का ऑडियो रिकॉर्डिंग कर लिया, जिसमें शैलजा के द्वारा मृतक की पत्नी पर दबाव बनाया गया था कि बाकी का पचास हजार जल्द से जल्द पहुंचा दे। जब वंदना के द्वारा काफी मिन्नत किए गए तो शैलजा ने अपने हिस्से का दस हजार कम करने की बात भी कही। इसी बीच वंदना को शक हो गया कि ये सारे पैसे रिश्वत के नाम पर लिए जा रहे हैं, ये सारे पैसे सिर्फ शैलजा ले रही है और कोई नहीं ले रहा। इसके बाद वंदना ने छानबीन की और वरीय अधिकारी से पूछा तो उसे पता चला कि अनुदान राशि के लिए कहीं पैसा नहीं लिया जाता। तो पीड़ित महिला ने कुमारी शैलजा से पैसे वापस मांगे, जिस पर श्रम प्रवर्तन पदाधिकारी ने पैसा नहीं रहने की बात कही और कहा वेतन मिलने पर पैसा दे देगी। पीड़ित महिला द्वारा बार-बार पैसे मांगने पर जब पैसा नहीं दिया गया तो उसने जिलाधिकारी को पत्र के माध्यम से इसकी शिकायत दर्ज की। जिलाधिकारी ने मामले को गंभीरता से लेते हुए श्रम अधीक्षक को जल्द से जल्द प्राथमिकी दर्ज कराने का निर्देश दिया है। अब आप इस महिला के बारे में क्या सोचते हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आगे जो भी खबर आती है हम आपको बताएंगे, उसके लिए देखते रहिए जनता जंक्शन। धन्यवाद।